नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं करेले के जूस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जब भी हम किसी के मुंह से करेले के जूस के बारे में अगर सुन रहे हों और ख़ास तौर पर सुन रहे हों उसके फ़ायदों के बारे में, तो हमारे दिमाग में सबसे पहले यही आता है या कोई भी बंदा सबसे पहले यही कहता है कि करेले का जूस वो तो डायबिटीज़ में काफ़ी ज़्यादा लाभकारी होता है। जी हाँ दोस्तों, डायबिटीज़, डायबिटीज़ और डायबिटीज़, केवल 90% जो लोग होते हैं उन्हें करेले के जूस के फ़ायदे केवल डायबिटीज़ में ही नज़र आते हैं कि ये डायबिटीज़ में फ़ायदेमंद होता है। और ये बात सच भी है, डायबिटीज़ में तो ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है जिसके बारे में अधिकतर लोग जानते हैं। लेकिन केवल करेले का जूस डायबिटीज़ रोग में ही हेल्पफुल नहीं होता है, ये केवल वहीं तक सीमित नहीं है, इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं जो कि अधिकतर लोगों को पता नहीं होते हैं। और दोस्तों, करेले के जूस के जो फ़ायदे होते हैं वो केवल डायबिटीज़ को अगर छोड़ दो तो दूसरे भी कई प्रकार के फ़ायदे इसके होते हैं जिसकी जानकारी ना होने की वजह से लोग इसका ज़्यादा फ़ायदा नहीं उठा पाते क्योंकि उनके पास जानकारी नहीं होती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको करेले के जूस की सारी हेल्पफुल जानकारी देने वाला हूं कि केवल डायबिटीज़ के अलावा भी करेला किन किन और चीज़ों में आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, ना सिर्फ करेला बल्कि करेले का जूस। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं इसके लाजवाब फ़ायदों के बारे में। तो दोस्तों, आपको बता दें कि एक स्टडी के अनुसार करेले का जूस मोटापा कम करने में हेल्पफुल होता है। जी हाँ, यह इंसुलिन को एक्टिव करता है जिससे शरीर में बनने वाली शुगर फैट का रूप नहीं ले पाती। इससे चर्बी कम करने और फैट को कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिल जाती है। इसके अलावा करेले में काफ़ी कम कैलोरी होती है जिससे कैलोरी कंट्रोल में रहती है। अब जब कैलोरी आपकी कंट्रोल में रहेगी, ज़्यादा आप एक्स्ट्रा कैलोरी नहीं लेंगे तो आपका वजन तो कंट्रोल में रहेगा ही सही। अब बात करते हैं इसके अगले फ़ायदे की जो कि सभी लोग जानते हैं। जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि करेले का जूस ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। इसमें मोमर्सिडीन और चेराटिन नाम के दो कंपाउंड होते हैं जो ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। खाली पेट करेले का जूस पीने से डायबिटीज़ में लाभ मिलता है। ये तो था वो फ़ायदा जो सभी जानते हैं। बात करते हैं अगले फ़ायदे की। दोस्तों, करेले का जूस कैंसर, पथरी, किडनी की पथरी, ये सभी निकालने में भी हेल्पफुल माना जाता है। जी हाँ, इसकी जानकारी बहुत ही कम लोगों को होती है। इसके अलावा दोस्तों, यह दूसरी बीमारियां जैसे कि कोई स्किन संबंधित बीमारी हो गई या फिर उल्टी हो गई, दस्त हो गई, गैस की समस्या हो गई, पीलिया, गठिया या फिर मुंह में छाले, ये सभी बीमारियां जो होती है इनमें भी करेले का जूस या फिर करेला बहुत ज़्यादा हेल्दी माना जाता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है इन रोगों से दूर रहने के लिए करेले का जूस अगर पिएं तो।
इसके अलावा आपको बता दूं दोस्तों कि करेले का जूस आंखों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल माना जाता है। जी हाँ, इसमें बीटा कैरोटीन होता है जो आंखों से संबंधित बीमारियों को दूर रखता है, आंखों की रोशनी बढ़ाता है, आई साइट को इंक्रीज़ करने में काफ़ी ज़्यादा करेले का जूस बेनिफिशियल माना जाता है। दोस्तों अगर आपको कोई पाचन संबंधित समस्या है तो करेले के जूस से बेटर ऑप्शन आपके लिए कोई दूसरा नहीं हो सकता। जी हाँ, क्योंकि दोस्तों यह पाचन से संबंधित बीमारियों को दूर करने के लिए एक रामबाण दवा के रूप में यूज़ होता है, होता आया है और होता रहेगा। जी हाँ दोस्तों, करेले का जूस कब्ज, गैस, एसिडिटी जैसी तमाम बीमारियां जो पेट की होती है, छोटी-छोटी बड़ी-बड़ी बीमारियां, उसको दूर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। ये आपके कॉन्स्टिपेशन को सुधार कर रखता है, आपके डाइजेशन को बढ़िया रखता है, जिससे आपका मेटाबॉलिज्म रेट सही तरीके से बनी रहती है और सही तरीके से वर्क करती है, जिससे खाना ठीक से पचेगा। खाना ठीक से पचेगा तो पेट की कई सारी बीमारियां दूर रहेगी, छूमंतर हो जाएगी अगर हो रही है तो। तो इस लिहाज से भी करेले का जूस बहुत हेल्पफुल है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं कि करेले में एंटी माइक्रोबियल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि खून को साफ़ करने का काम करती है। इस वजह से क्या होता है, अगर खून को साफ़ करने का एक काम करेगा तो आपको एक्ने और पिंपल जैसी जो प्रॉब्लम होती है ना स्किन से संबंधित, वो प्रॉब्लम आपको नहीं होती है। तो उस लिहाज से भी ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। करेले के बारे में एक बात ये भी कही जाती है दोस्तों कि ये ओल्डनेस नहीं आने देता जल्दी। जी हाँ, बहुत सारे आजकल के युवा ऐसे होते हैं जो कि उनकी उम्र केवल 20 या 25 साल की होती है, तो अपनी जवानी के इस चरम सीमा पर पहुंचने के बावजूद उनको अगर देखें तो ऐसा लगता है कि ओल्डनेस समय से पहले उनके शरीर में प्रवेश कर चुकी है और वो समय से पहले अगर साफ-साफ बोलूँ तो बूढ़े दिखाई देने लगते हैं। तो इस तरह की प्रॉब्लम को भी करेला दूर करता है। और दोस्तों सबसे बढ़िया बात, करेला है ना आपकी स्किन में ग्लो लेकर भी आता है, जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। जी हाँ, ऐसा क्यों करता है करेला या करेले का जूस? क्योंकि इसमें विटामिन ए, विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। साथ ही यह आपके रिंकल्स वगैरह की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। तो दोस्तों देखा आपने, आप केवल ये जानते हैं कि करेले का जूस तो डायबिटीज़ में हेल्पफुल होता है, लेकिन आज मैंने आपको बताया कि नहीं जनाब, केवल डायबिटीज़ में ही नहीं, डायबिटीज़ में तो करता ही है ये मदद, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी तरह की चीज़ें हैं जिसमें ये हेल्पफुल होता है आप लोगों के लिए। तो दोस्तों देखा आपने, ये थे करेले के जूस के लाजवाब फ़ायदे। लेकिन अंत में आपको एक चीज़ के लिए मैं सावधान ज़रूर कर दूं, वो क्या? देखिए दोस्तों, किसी भी चीज़ की अति हानिकारक होती है, इसलिए करेले के जूस के इतने सारे फ़ायदे देख के बहुत ज़्यादा एक्साइटेड मत हो जाइएगा। जी हाँ, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं जो छोटा सा आपको बता देता हूँ। देखिए, आप लिमिट में रह के ही करेले के जूस का सेवन करें। अब आप पूछेंगे लिमिट क्या है, तो मैं आपको बता देता हूँ।
हफ्ते में दो बार आप करेले का जूस पिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यूँ नहीं है कि आप हर दिन करेले का जूस पी रहे हो तो उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, नहीं, उससे आपको उल्टा नुकसान हो सकता है। क्या क्या हो सकता है? देखिए, आपको डायरिया हो सकता है, किडनी से संबंधित कोई प्रॉब्लम क्रिएट ये कर सकता है। वैसे भी आयुर्वेद और बड़े बुजुर्ग कहते रहे हैं, कोई भी चीज़ भले कितनी ही बेनिफिशियल क्यों ना हो, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा ना खाएं। तो करेले के लिए भी ये चीज़ बस आप एंड में ध्यान ज़रूर रखें कि ज़रूरत से ज़्यादा इसका सेवन नहीं करना है। सही मात्रा हमने बता दी है, हफ्ते में दो बार करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक एक गिलास, लेकिन आपको डेली नहीं इसको कंज्यूम करना है, इस बात का ध्यान रखें। तो दोस्तों देखा आपने, ये थी करेले के जूस से संबंधित लाजवाब जानकारी जो बहुत अधिक लोग नहीं जानते होंगे। तो अगर वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। धन्यवाद दोस्तों।